Asaduddin Owaisi Bihar में सीट भले ही नहीं जीते, लेकिन छाप जरूर छोड़ गए। Muharram जुलूसों में उनका पसंदीदा झंडा दिखा है। पूरी डिटेल बताएंगे आपको हमारी इस रिपोर्ट में। नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला और मैं हूं आपके साथ ज्योति चौरसिया। किसी और देश में दूसरे देश का झंडा इस तरह बुलंद होकर फहराए लहराए जाए तो तत्काल कड़ी सजा मिल जाएगी, लेकिन Bihar में इन दिनों फिलिस्तीन का झंडा खूब दिख रहा है। Muharram पर मुख्य जुलूस निकलने के दिन भी और उसके पहले भी, बाद भी फिलिस्तीन का झंडा लहराते हुए उसके जिंदाबाद तक के नारे लग रहे हैं। कुछ फिलिस्तीन बचाओ का नारा दे रहे हैं तो ज्यादातर अनजाने में ही जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। ऐसा पहली बार हुआ है। लोकसभा चुनाव के बाद नई संसद में शपथ ग्रहण के बाद एआईएमआईएम चीफ असद्दुदीन ओवैसी ने जय फिलिस्तीन कहा था। उसके बाद से इस तरह की बात चल निकली है। Bihar विधानसभा चुनाव 2020 में ओवैसी की पार्टी के पांच विधायक चुने गए थे, लेकिन चार राजद में चले गए। लोकसभा चुनाव 2024 में ओवैसी की पार्टी का खाता नहीं खुला, लेकिन अब Bihar में जिस तरह से फिलिस्तीन के जयकारे लग रहे हैं, झंडे लहरा रहे हैं, उससे ओवैसी का ही प्रभाव माना जा रहा है। 12 जुलाई को darbhanga में फिलिस्तीन का झंडा लहराया गया था। Muharram को लेकर नुमाइशी खेलों का प्रदर्शन करने के दौरान नगर थाना क्षेत्र के किलाघाट मोहल्ले में युवक द्वारा फिलिस्तीन का झंडा लहराते हुए वीडियो बड़ी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस तरह से झंडा लहराए जाने की पुष्टि जिला Muharram कमेटी के अध्यक्ष द्वारा की गई है। फिलिस्तीन के झंडा के साथ समर्थन कर रहे युवक ने टी शर्ट पहन रखा है। darbhanga जिला Muharram कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर मुन्ना खान ने पुष्टि करते हुए कहा कि नजर पड़ते ही झंडे को जब्त कर लिया गया था। युवक पर भी कार्रवाई की गई थी। 16 जुलाई को मोतिहारी में Muharram करबला में विदेशी झंडा लहराने का वीडियो वायरल होते ही प्रशासन सख्त हो गया है। प्रशासन ने फिलिस्तीनी झंडा के साथ युवक को हिरासत में लिया है। पुलिस विदेशी झंडा जब्त करते हुए कार्रवाई में जुटी है। ये घटना महसी थाना के वार्ड नंबर 10 की बताई जा रही है। इस मामले को लेकर चकिया डीएसपी सत्येंद्र कुमार सिंह ने बताया कि महसी थाना क्षेत्र में Muharram के करबला जुलूस में फिलिस्तीनी झंडा लहराने की सूचना मिली थी। त्वरित कार्रवाई करते हुए पुलिस विदेशी झंडे के साथ युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ में जुटी है और आगे की कार्रवाई कर रही है। muzaffarpur के बरूराज थाना क्षेत्र में Muharram के मौके पर अखाड़ा जुलूस में फिलिस्तीन देश का झंडा लहराने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। बरूराज थाना क्षेत्र के बोरिंग चौक के पास का बताया जा रहा है ये वीडियो। एक शख्स बेखौफ अखाड़ा में शामिल होकर फिलिस्तीन का झंडा Muharram के जुलूस में लहराते हुए दिख रहा है।
वहीं उसे कोई रोक नहीं रहा है। पूरी वीडियो में पुलिस भी मौजूद नहीं है। वो अपने हाथों में उक्त देश का झंडा लिए लहरा रहा है, जबकि कई दिनों से जिला भर में पुलिस Muharram को लेकर शांति समिति की बैठक की गई थी और विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए अहम निर्देश भी दिए गए थे। Nawada जिले के थमौल थाना क्षेत्र में कुछ युवकों द्वारा फिलिस्तीन का झंडा लहराया गया था। बताया गया कि Muharram के जुलूस के दौरान युवकों ने फिलिस्तीन का झंडा फहराया और सेव फिलिस्तीन के नारे भी लगाए। इसके बाद पुलिस ने इन झंडों को जब्त कर लिया, जिसके बाद तीनों युवकों की पहचान कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।